किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आज दोस्तों हम शरदकालीन गन्ने की बुआई कर रहे हैं और हम कौन-कौन सा तरीका अपनाते हैं शरदकालीन गन्ने की बुआई करते टाइम पर मैं कौन सी सहफसली के रूप में खेती करने जा रहा हूं, किन तरीकों से बुआई कर रहा हूं, क्या-क्या चीज़ें डालने वाला हूं, सब कुछ दोस्तों आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। वैरायटी कौन सी बुआई कर रहा हूँ, तो ये सब पूरी जानकारी दोस्तों इस वीडियो में मिलने वाली है। आगे आने वाले वीडियो अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं और देखते हैं तो आपको ये भी पता चलेगा कि शरदकालीन गन्ना आपको किस टाइम तक बुआई करना है, क्या-क्या सावधानियां रखना है, जिससे शरदकालीन गन्ने की जब आप बुआई करते हैं तो अच्छे से जमाव हो पाए। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
हमने ट्रंच विधि से गन्ना की बुआई की है और कूड़ से कूड़ की जो बीच की गैपिंग है वो चार फीट के करीब है और इसमें मैंने गेहूं अभी बुआई कर दिया। अब ये गेहूं इस जो बीच की गैपिंग है इसमें गेहूं बुआई किया है और साइड में मैंने गन्ना बुआई कर दिया है। तो इस तरीके से मैंने छिटकुआ बीज से ही हालांकि गेहूं बुआई कर दिया है। पहले हम सोच रहे थे कि लाइन से बुआई करें, लेकिन उसमें कुछ हमें दिक्कत दिखी क्योंकि <clears throat> काफ़ी परेशानी होती उसमें, तो इसलिए मैंने ये तरीका अपनाया है। तो बीच का जो बाहू है इसमें मैंने गेहूं की बुआई की है और इसके साइड में जो दो कूट ट्रंच से चलते हैं तो इसमें गेहूं नहीं बुआई किया, क्योंकि अगर इसमें हम बुआई कर देते तो सबसे बड़ी समस्या क्या होती कि बाद में इसमें जमा होता, फिर गेहूं बड़ा हो जाता, गन्ना कमज़ोर हो जाता और हमको बाहर निकालना पड़ता। वैसे भी थोड़ा बहुत यहाँ पर देख सकते हो कि गेहूं आ चुका है, तो ये जो गेहूं थोड़ा बहुत आ चुका है, अगर ज़्यादा दिक्कत करेगा तो इसको निकाल देंगे। वैसे साइड में है तो कोई दिक्कत नहीं, इस बीच के बाहों में नहीं होना चाहिए था, तो इसमें मैंने बुआई नहीं किया। तो इस हिसाब से मैंने पूरे खेत में बुआई कर दिया है। अब मेरा गेहूं जो है वो इस में तैयार हो जाएगा, गन्ना मेरा इधर तैयार हो जाएगा। वैसे ज़्यादातर किसान भाई गन्ना और सरसों की बुआई करते हैं, लेकिन मैंने सरसों दूसरी जगह बुआई कर रखी है, इसलिए मैंने इस खेत में केवल गेहूं की बुआई की है।
जो हम गन्ना काटने जा रहे हैं तो इधर जड़ है, तो जड़ का हम ये हालांकि तीन गांठ आँख का काट देंगे और उसके बाद तीन तीन आँख का हम टुकड़ा काटेंगे, क्योंकि दो आँख का काटना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, थोड़ा छोटा हो जाता है, जो बुआई करने में दिक्कत होती है। तो तीन आँख का हम टुकड़ा काट करके बुआई कर रहे हैं। अब यहाँ पर है जैसे ये दो आँख, देखो यहाँ पर आपको ये आँख ख़राब दिखाई पड़ रही होगी, तो ये ख़राब आँख निकालना है, उसके बाद ये भी ख़राब आँख निकालना है। तो अब यहाँ पर केवल एक आँख जो है वो अच्छी बचेगी, तो इसको हमने निकाल दिया, ये आँख निकाल लिया और इसको यहाँ पर दोनों आँख ख़राब हैं और फिर उसके बाद ये आँख सही है, तो इसको हम निकाल करके बाहर कर देंगे, क्योंकि ये आँख बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। देखो यहाँ पर ये आँख ख़राब हो गई, यहाँ पर ये भी आँख ख़राब हो गई, तो ये जमाव नहीं होगा। यदि हम इसको बुआई कर देंगे तो ये जगह तो घेर लेगा, लेकिन ये जमाव नहीं होगा, तो इसकी बुआई करना बेकार चला जाएगा। तो इस तरीके से जब आप बीज की कटाई करें तो इस बात का ध्यान रखें, जड़ वाला भाग जो है इसको अलग बिल्कुल निकाल देना जड़ सहित, जिससे जहाँ पर जड़ का भाग पड़ेगा वहाँ पर आपको दूसरा टुकड़ा एक, जैसे ये जड़ वाला है तो हम यहाँ पर एक दूसरा अच्छा टुकड़ा बुआई कर देंगे। तो अगर इसका जमाव नहीं होगा तो इस गन्ने का जमाव हो जाएगा, क्योंकि जड़ वाला भाग अक्सर जमाव कम होता है, जहाँ पर इस तरीके से जड़ें लगे होती हैं। तो और इनको साफ़ करना भी काफ़ी मुश्किल होता है, जमाव भी होता है तो काफ़ी देर में होता है। तो या तो आपको इसको बाहर निकाल करके बिल्कुल बुआई नहीं करना, अगर डालते भी खेत में हैं तो इसकी जगह पे आपको दूसरा टुकड़ा भी साथ में बुआई कर देना। तो इन बातों का ध्यान रख करके ही आपको बुआई करना। देखो, हम गन्ने को उपचारित नहीं कर रहे हैं, सीधी बुआई कर रहे हैं। उपचारित करने के लिए बाद में हम कुछ दवाओं का, कुछ फफूंदनाशी का ऊपर से स्प्रे कर देंगे और पंप से, जिससे बराबर वो आसानी से फैल जाएगा। तो बस यही काम आपको कुछ करने हैं। बाकी यदि बहुत ज़्यादा तीन आँख का टुकड़ा लंबा हो रहा तो दो आँख का करिए और इस बात का भी ध्यान रखें, जो आँख ख़राब है उसको आपको देख करके बाहर निकालना है। थोड़ा समय तो ज़रूर लगेगा कटाई आदि करने में, लेकिन अच्छे जमाव के लिए इन चीज़ों का ध्यान आपको रखना पड़ेगा।
आँख के टुकड़े करने के बाद गन्ने की मैंने बुआई कर ली है और गन्ने की बुआई करने के बाद में अब हम उर्वरक डाल रहे हैं। उर्वरक में जो हम बुआई के टाइम ले रहे हैं तो एनपीके ले रहे हैं। एनपीके के अतिरिक्त यूरिया आदि कुछ नहीं डाल रहे हैं। एनपीके गन्ने के लिए एक एकड़ में मैं पचास किलो ले रहा हूँ और गेहूँ की बुआई जहाँ पर किया है तो उसके लिए एक एकड़ में पचास किलो ले रहा हूँ। वैसे तो डोज दोनों फसलों की अलग अलग लगती है और ज़्यादा लगती है, एक एकड़ पूरा होता है, लेकिन इसमें आप देख रहे हैं जहाँ पर गेहूँ की हम बुआई कर रहे हैं वहाँ पर गन्ना नहीं है, जहाँ पर गन्ने की बुआई कर रहे हैं वहाँ पर गेहूँ नहीं है। तो इस हिसाब से हम उतनी उचित मात्रा ले रहे हैं जितनी गेहूँ की ज़रूरत है और जितना गन्ने को ज़रूरत है। अब जो उपचारित हम गन्ना कर रहे हैं तो वो मैंने फिप्रोनिल लिया है। यहाँ पर जो फिप्रोनिल है वो आपको 200 ml या 150 ml ज़रूर ले लेना है एक एकड़ के लिए और उसको घोल लीजिए। प्रतिपंप मैंने यहाँ पर 30 ml ली है तो उस हिसाब से आपको डोज ले लेना है। और दूसरी चीज़ जो मैंने लिया है तो केवल यहाँ पर कार्बनडाजिम जो पचहत्तर परसेंट डब्ल्यू पी की आती है उसको लिया है। वैसे कार्बनडाजिम मैंकोजेब का फार्मूला काफ़ी अच्छा है, बाकी थायोफेनाइट मिथाइल भी काफ़ी अच्छी दवा है तो उसको भी आप यूज कर सकते हो। लेकिन मेरे पास ये बचा हुआ था, खुला पैकेट था तो बेकार में चला जाता, तो इसलिए मैंने इसको घोल करके और स्प्रे कर दिया। स्प्रे करने में आपको बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि अच्छे से जो गन्ने के टुकड़े हैं उस पर अच्छी तरह से दवा फैल जानी चाहिए। वैसे डुबो करके यदि आप यूज करें तो और अच्छा है, लेकिन डुबो करके नहीं यूज करते हैं तो इस तरीके से आपको अच्छी तरह से पूरे गन्ने पर स्प्रे कर देना है।
इस तरीके से जब आप स्प्रे कर देंगे तो पूरे गन्ने में और आसपास ये दवा फैल जाएगी, जिससे रोग बीमारी नहीं फैलेगी। अब इसके मिट्टी गिराने की बात आती है तो जब आप शरदकालीन गन्ने की बुआई करते हैं तो यदि आपका खेत मेरे खेत की तरह हल्के गीले से ज़्यादा गीला है तो आपको इस तरीके से मिट्टी गिरा देना।
तो दोस्तों, इस बार जो हमने गन्ने की बुआई की है, गन्ने की बुआई के साथ साथ गेहूँ की भी बुआई की है। यानी गेहूँ का तरीका कहा जाए तो बिल्कुल इस बार मैंने बदल दिया है। और देखिए मैंने किस तरीके से बुआई की है, आपको मैंने पहले भी दिखाया है, चलो दिखा देते हैं। देखिए ट्रंच बीज से गन्ना बुआई किया है। ट्रंच बीज में दो फ़ायदे हैं। एक तो जब आप अक्टूबर में गन्ने की बुआई करते हो तो सह फसली आप ज़रूर लेते हो, तो दो फसलें कोई <clears throat> चना गन्ना लेता है, कोई सरसों गन्ना लेता है, कोई मसूर गन्ना लेता है, कोई मिर्च गन्ना, कोई गोभी गन्ना, यानी सब्जी या आप कोई फसल लेते हो। लेकिन हमने क्या किया है कि हमने गन्ने की बुआई कर दी है ट्रंच में। अब जो बीच का भाग है इसमें मैंने गेहूं की बुआई कर दी है। अब ये गेहूं की इस तरीके से देखो ये बुआई मैंने की है, इसमें खाद भी पड़ी है साथ में आप देख सकते हो, और गेहूं भी। अब पहले तो हम ये कूड़ गिरा लेंगे, ये जैसे इधर मैंने गिराया, इनको गिराने के बाद फिर ये बीच वाला गिरा रहे हैं, जैसे उधर आपको दिखा दे तो उधर दोनों हिस्से गिरे हैं। तो ऐसे ये दोनों कूड़ हमको गिरा देना, गिरा करके बस पैर से ऐसे इस तरीके से थोड़ा बराबर कर देना। पाटा नहीं लगवा रहे हैं, पाटा लगवाने पे क्या होगा, फिर गेहूं खिसक के इस कूड़ में चला जाएगा, जो गन्ने वाला कूड़ है उसमें गेहूं खिसक कर चला जाएगा, तो इसलिए पाटा नहीं लगवा रहे हैं और सीधे ऐसे ही बुआई कर दिया। तो ये तरीका दोस्तों यूज आप भी कर सकते हो। मैंने एक किसान जो है इधर जो आप गन्ना ये देख रहे हो, इसमें यही तरीके से पिछले वर्ष बुआई किया गया था, तो सेम फार्मूला मैंने अपनाया है और उसमें भी काफ़ी अच्छा गन्ना भी आप देख रहे हो, काफ़ी अच्छा गन्ना लगा हुआ है चौदह दो सौ एक, और गेहूं भी काफ़ी अच्छी उपज मिली थी। तो ये तरीका आप भी अपना सकते हो, क्योंकि देखो होता क्या है कि अगर आप इधर जैसे गेहूं बुआई किया है तभी कोई दिक्कत नहीं, जब तक गेहूं कटाई कर लोगे तब तक गन्ना आपका साइड में वो अपना तैयार होता रहेगा। और सरसों की बुआई करोगे तो जल्दी कटाई हो जाएगा। इसी तरह कोई सब्जी वाली खेती करते हो तो वो भी जल्दी हो जाएगी। तो डिपेंड आप पे करता है कि आप कौन कौन सी सह फसली लेना चाहते हो। बाकी बेहतर तरीका है, आप थोड़ी बहुत बचत भी कर सकते हो और दो फसलें भी एक साथ शानदार तरीके से उगा सकते हो।